Hello everybody, आज मैं आपको बताने वाली हों कि ग्यानसारती पे किस टाइब के कोर्से मिलते हैं and as student आप अपना कोर्स को खुद कैसे चूज कर सकते हैं So जो सबसे पहला कोर्स होता है, वो होता है trainer-led कोर्स जिसमें कि trainer अपने आप से आपको कोर्स में assign करते हैं and जो भी content वो पढ़ाते हैं, वो आप अपने ग्यानसारती पे देख सकते हैं यह first option है, second option होता है आप ग्यानसारती में student login करने के बाद आप self learning courses भी कर सकते हैं, जो self learning courses होते हैं वो student अपने आप choose कर सकते हैं तो अभी हम ग्यानसारती पोर्टल की तरफ जाते हैं and मैं आपको बताती हूँ कि आप as a student उसको कैसे access कर पाएंगे, उसको use कैसे कर पाएंगे तो चलिए चलते हैं ग्यानसारती की website की तरफ जैसी के आप देख सकते हैं, ग्यानसारती पोर्टल की website है, login अल्रेडी हो रखा है आप लोगों को मैंने अल्रेडी सिखाया था कि login कैसे करते हैं आप सिखाती हो कि self learning course तो यह जो आप सबसे पहला option देख रहे हैं, green color में यह दो students हैं यापर और यहाँ पर लिखा भी हुआ है, self learning courses तो आप क्या कर सकते हैं इसके लिए, इसको देखें, कौन-कौन से courses यहाँ पर available हैं इसके लिए आप click here करेंगे, जैसी आपने click here पर किया, यह एक check करके option है फिर एक self learning course है, interview preparation, pre employment, फिर है interview preparation, another one, ITITS फिर interview preparation, digital literacy, interview preparation, pre employment, hospitality, then interview preparation, pre employment, IT तो ऐसे आप यह courses देख पारें तो for example आपको यह interview preparation, hospitality वाले में चेक करना है तो आप इसमें क्या simply कर सकते हैं, enroll for the course अब इसमें आप यह सारी चीज़े देख सकते हैं कि इसके start date क्या है, end date क्या है course में कितने component है, assessment कितने है और आप अपने आपको enroll कर सकते हैं तो यह course आप खुद से choose कर सकते हैं जैसी आपने इस पर क्लिक किया, enroll for the course अब आप enroll होगें, यहाप आया option, this course has been assigned to you अब आप इस course को start कर सकते हैं जैसी आप start करेंगे, आपको यह सारे options दिख चाहेंगे और आप एक एक करके चीजों को पर सकते हैं for example, जैसी आपने first option पे click किया, first option पे click करते ही, थोड़ा सा buffer करेगा, आपको wait करना है और जैसी wait करेंगे, आपको यहाँ एगा click to open pop-up, if not already open आप इस पे click करेंगे, जैसी आपने click किया, एक new window open होती है, और उस window में आप PPT देख सकते हैं, जैसी कि PPT है पूरा दिया हुआ है कि आप क्या-क्या चीज़े हैं यहाँ पर इस module में, first day आप क्या पढ़ेंगे, फिर उसकी information detail में आप देख सकते हैं, right? अब आपको for example, second video देख रहे हैं, तो video में same करेंगे, take course component, जैसी आपने take course component किया, again same option आपको दिखेगा, click to open pop-up, अब आपको video देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, कि video में signing भी है, audio भी है, and visually भी visible है, तो यह आपके लिए बहुत easy हो जाएगा, I hope आपको समझ में आया कि आप self learning courses को कैसे access कर सकते हैं, thank you for watching the video, आपको अगली video में और information दूँँगे मैं ज्यान सार्थी के बारे में, thank you, bye bye